हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप पाइथन प्रोग्रामिंग की मदद से Automatic Refresh System कैसे बना सकते हैं, जो कि कंप्यूटर में हरदम अपने आप ऑटोमेटिक रिफ्रेश करता रहेगा। आप उसका टाइम भी सेट कर सकते हैं, या 10 मिनट में करो या 15 मिनट में। तो चलिए आज सीखते हैं कि Automatic Refresh System कैसे बनाएं। तो उसके लिए पहले कमांड खोल लेते हैं। कमांड खुलने के बाद यहाँ पे आप टाइप करेंगे पिप इंस्टॉल प्लायर। मैंने आपको दो मॉड्यूल के बारे में पिछली वीडियो में बताया था, एक प्लायर और एक पाई ऑटोगुई। उन दो मॉड्यूल को यूज़ करके आज हम एक Automatic Refresh System बनाएंगे। उसके बाद इंटर दाबिए और यहाँ पे ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। ये मेरा पहले से इंस्टॉल है, इसीलिए रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाई करके मैसेज आ गया। और एक और मॉड्यूल इंस्टॉल कीजिएगा जिसका नाम है पिप इंस्टॉल पाई ऑटोगुई। मेरा पहले से इंस्टॉल है, इसीलिए फिर इस बार भी रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाई करके मैसेज आने लगा। मैं इसको कंट्रोल सी से एग्जिट कर देता हूँ, हो गया। अब इसको क्लोज कर देता हूँ और अब उसके बाद विजुअल स्टूडियो कोड खोल लेते हैं और यहाँ पे एक नया फाइल बना देते हैं जिसका नाम दे देते हैं ट्यूट्स थर्टीन डॉट डॉट पी वाई। और यहाँ पे अब हम Automatic Refresh System बनाएंगे। उसको हम बैकग्राउंड में रन करेंगे ताकि आपका विजुअल स्टूडियो कोड बंद भी हो जाए तो भी कुछ नहीं फर्क पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे लिखिए import PyAutoGUI, PyAutoGUI as P Y और उसके बाद from plyr, from plyr import notification, notification. यहाँ पे मैं ऊपर भी लिख देता हूँ कि ताकि आपको इजी हो, जब मैं सोर्स कोड दूँ तब आप इजी से इसको पहले मॉड्यूल को इंस्टॉल कर पाए। और यहाँ पे अब नीचे आ जाते हैं और यहाँ पे लिखेंगे P Y dot key down, key down, P Y dot key down win, यानी कि स्टार्ट बटन। हम जब भी रन कमांड खोलते हैं और उसमें ट्री लिखते हैं तो उसके लिए हम शॉर्टकट की होता है विंडो की और आर, ये दोनों प्रेस करेंगे तब जाके रन कमांड खुल जाएगा। तो उसके लिए पहले हम इसको बोल रहे हैं कि पहले रन कमांड खोल लेना, win P Y dot press, उसके साथ तुम्हें प्रेस करना है आर, यानी कि रन कमांड खोलने के लिए। और उसके बाद लिखिए P Y dot key up, यानी कि दबाए रखो जब तक कि आर ना दब जाए। इसमें विन लिख दीजिए कि विन दबाए रखो। अब मैं इसको रन करूँगा, पहले इस प्लायर को कमेंट आउट कर देता हूँ क्योंकि अभी हमने इसको यूज़ नहीं किया है तो ये एरर थ्रो करेगा। अब यहाँ पे रन करूँगा तो उसके बाद ये कमांड खोल लेगा। यहाँ पे इसने ऑटोमेटिक कमांड खोल लिया, मैंने नहीं खोला इसको। अब मैं चाहता हूँ कि ये उसमें ट्री भी खुद ही लिख ले, P Y dot write, P Y dot write tree, tree. और इंटरवल मैंने अपने पिछली वीडियो में बताया था कि इंटरवल से क्या होता है, कॉमा इंटरवल, इंटरवल यानी कि वो कितनी स्पीड में टाइप करे, 0.1 यानी कि कंप्यूटर की तरह थोड़ा टाइप करेगा, टी आर ई ई ऐसे करके। अब उसके बाद इंटर ये प्रेस कर दे, यानी कि P Y dot press, P Y dot press enter. अब मैं इसको रन करूँगा तो आप देखिए इधर ये रन होगा ऑटोमेटिक, साथ में ट्री भी लिखा और इसने इंटर भी दाबा, ये रिफ्रेश होना स्टार्ट हो गया। तो अब मैं चाहता हूँ कि ये पहले एक मुझे नोटिफिकेशन दे, उसके बाद ये रन हो, यानी कि इधर पहले एक नोटिफिकेशन शो करे, उसके बाद ये रन होना स्टार्ट हो जाए। मैंने पिछली वीडियो में भी बतलाया था कि आप डेस्कटॉप नोटिफिकेशन कैसे बना सकते हैं। उसके लिए अब लिखे मेन फंक्शन को पहले बुलाएंगे, इधर मेन लिख के इंटर मारेंगे तो ये आ जाएगा। उसके बाद लिखिए notification, notification dot notify, notification dot notify, और उसके बाद लिखिए title is equal to, title लिख देता हूँ it's refresh time, sorry it's refresh time, और यहाँ पे कमा लगाएंगे और उसके बाद इंटर मारेंगे। मैसेज क्या देगा, message is equal to please wait a while, please wait a while, please wait a while. उसके बाद फिर से कॉमा लगाएंगे और इंटर मारेंगे और उसके बाद ऐप आइकन, ऐप आइकन यानी कि ये कैसा लोगो शो करे, ऐप आइकन, और इधर एक रॉन्ग हो गया, app icon is equal to उसके लिए हमें आइको फ़ाइल एक डाउनलोड करना पड़ेगा, जो कि आप क्रोम में जाके लिखिएगा refresh dot ico file download. तो कोई भी एक आपको अच्छा लगेगा उसको डाउनलोड कर लीजिए। मैंने पहले से इसको डाउनलोड किया है। ऐसा रिफ्रेश का सिस्टम। मैं इस पाथ को पहले कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा और उसके बाद स्लैश रिफ्रेश डॉट आइको। मैंने रिफ्रेश डॉट आइको इसलिए लिखा क्योंकि मैंने इस फाइल का नाम रिफ्रेश रखा है और ये आइको फाइल है, यानी इधर देख सकते हैं आइटम टाइप आइको फाइल, यानी कि रिफ्रेश डॉट आइको हो गया ये। और इसके बाद ये मैसेज कितनी देर तक रहे, यानी कि time out, time out is equal to two second. अब मैं इसको रन करूँगा। ओ सॉरी, इधर कॉमा छूट गया है। तो अब मैं इसको रन करता हूँ। एक मिनट पहले इधर रिफ्रेश का स्पेलिंग मिला लेते हैं, रिफ्रेश डॉट और इधर डबल स्लैश लगा देते हैं, डबल स्लैश, यानी कि डायरेक्टरी में जाके इस फाइल को तुम रिप्रेजेंट करो। अब मैं इसको रन करूँगा तो ये इधर एक मैसेज भी आएगा। आपने देखा जैसे कि it's refresh time और मैसेज भी आया था। मैं उसके टाइम आउट को पहले बढ़ा देता हूँ ताकि आप अच्छे से देख पाए। इसको फाइव सेकेंड अभी के लिए कर देता हूँ। तो अब मैं इसको रन करता हूँ और यहाँ पे अब ये फाइव सेकेंड के लिए रहेगा, it's refresh time please wait a while. आप जो चाहिए वो टाइटल और मैसेज दे सकते हैं और टाइम आउट को अपने हिसाब से भी रख सकते हैं जितना चाहिए आपको। और उसके बाद मैं चाहता हूँ पहले ये नोटिफिकेशन दे, उसके एक सेकेंड बाद ये रिफ्रेश करना स्टार्ट करे। नहीं तो अगर आप देखिए, अगर मैं स्टार्ट कर दूंगा और इधर मैं कर्सर लाता हूँ, कर्सर में कोई काम कर रहा हूँ, तो इधर इसने ट्री लिख दिया, कंट्रोल जेड से वापस ला दिया। इसके लिए पहले हम टाइम को अब इंपोर्ट करेंगे, यानी कि एक सेकेंड बाद ये स्टार्ट होगा। पहले मैसेज देगा, उसके एक सेकेंड बाद स्टार्ट होगा रिफ्रेश करना, ताकि आप कोई काम ना करें उस समय। इंपोर्ट टाइम, और यहाँ पे अब लिखेंगे time dot sleep, time dot sleep one second, यानी कि मैसेज देने के बाद तुम स्टार्ट करो। एक सेकेंड यहाँ पे देख लीजिए, ये पहले मैसेज देगा, उसके बाद एक सेकेंड के लिए सो जाएगा, उसके बाद ये प्रोसेस स्टार्ट करेगा। अब मैं इसको रन करूँगा तो देखिए पहले मैसेज आएगा, मैसेज आया, अब उसके बाद ये स्टार्ट हुआ। तो वैसे ही आप मिला सकते हैं कितनी देर बाद ये स्टार्ट हो।
और यहाँ पे अब हम हमेशा तो इसको रन नहीं करेंगे, तो यहाँ पे अब हम वाइल ट्रू को लाएंगे, वाइल लूप को, जो कि मैंने अपने पिछली वीडियो में आपको बताया था। वाइल ट्रू, वाइल ट्रू, और इन सबको वाइल ट्रू के अंदर कर देंगे। इन सबको सिलेक्ट करेंगे और पहले नोटिफिकेशन को वाइल ट्रू के अंदर ला दिया, टैब दबाएंगे तो ये आ जाएगा। सिलेक्ट करने के बाद टैब, अब इसको भी वाइल ट्रू के अंदर लाना है, टैब टैब। अब ये रन करेंगे, अब इसको रन करेंगे तो अब ये हर एक पाँच सेकेंड टाइम आउट रखा है, यानी कि मैसेज पाँच सेकेंड के लिए दिखाएगा। और ये वाइल ट्रू लगाया है इसीलिए ऑटोमेटिक हर दम रन हो रहा है। मैं इसको एग्जिट कर देता हूँ कंट्रोल सी प्रेस करके। और यहाँ पे पहले टाइम आउट हमें लगाना होगा, यानी कि time out, time out is equal to, oh sorry, time dot sleep, time dot sleep, यानी कि तुम इतनी देर के लिए सो जाओ। अभी के लिए सिर्फ छः सेकेंड लगाता हूँ और टाइम आउट को इसको थ्री सेकेंड टू सेकेंड रहने देता हूँ। अब मैं इसको रन करूँगा तो आप देख लीजिए क्या होगा। पहले ये नोटिफिकेशन देगा, दो सेकंड के लिए नोटिफिकेशन रहेगा और उसके बाद एक सेकंड बाद नोटिफिकेशन देने के एक सेकंड बाद ये प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि ये रन कमांड खोलेगा और उसके बाद ट्री लिखेगा और उसके बाद इंटर दाबेगा, वो भी छः सेकंड के लिए, उसके बाद सो जाएगा, फिर से ये प्रोसेस स्टार्ट करेगा। अब मैं इसको रन करता हूँ तो यहाँ पे देखा नोटिफिकेशन आ गया, एक सेकंड बाद स्टार्ट हुआ और इसको भी रिवाइज कर देता हूँ। फिर छः सेकंड रुक जाइए, उसके बाद ये फिर स्टार्ट होगा, मैसेज आया, फिर ऑटोमेटिक स्टार्ट हुआ, फिर रिफ्रेश किया, ये सब अब ऑटोमेटिक करता जाएगा। अब आप चाहते हैं मैं इसको पहले एग्जिट कर देता हूँ। अब अब हमें क्या करना है कि इसको बैकग्राउंड में रन करना है, यानी कि हमेशा आप इधर आके इसको रन तो नहीं करेंगे, इसीलिए इसको हम बैकग्राउंड में रन करना सीखते हैं अब, इसीलिए हम इसको अब बैकग्राउंड में रन करेंगे। तो पहले उसके लिए इसको डिलीट कर देता हूँ और एक अब इसको रन करने से पहले इसका टाइम, इसको टाइम सेट कर लेते हैं कि ये हर एक दस मिनट में रन होगा। आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा, यानी कि सिक्सटी इंटू टेन, यानी कि हर एक दस मिनट में रन होगा। अब मैं इसको सेव कर लेता हूँ। सेव करने के बाद एक न्यू टर्मिनल खोलूँगा और यहाँ पे लिखूँगा पाइथन Python W dot slash tut thirteen dot P Y और इसके बाद इंटर प्रेस कीजिए। मेरा तो रन हो गया। अगर आपका नहीं रन होता है बैकग्राउंड में, बैकग्राउंड में कैसे रन होता है वो आप चेक कर सकते हैं। नीचे राइट क्लिक कीजिए, टास्क मैनेजर, और यहाँ पे नीचे स्क्रॉल कीजिए या पी पी प्रेस कीजिए तो ये आ गया पाइथन, यानी कि ये बैकग्राउंड में रन हो रहा है। अब मैं इसको इन टास्क कर दूंगा तो ये बैकग्राउंड में रन होना बंद हो जाएगा। अगर मैं इन टास्क कर देता हूँ तो अब ये मेरा रन नहीं होगा हर एक दस मिनट में। और अगर ऐसे आपका प्रोग्राम बैकग्राउंड में रन नहीं होता है तो उसके लिए पहले एल एस लिखिए और इंटर प्रेस कीजिए और उसके बाद लिखिए पाइथन डब्लू, वही लिख दीजिए Python W dot tubes thirteen dot P Y और उसके बाद इंटर कीजिए, तब आपका रन होना स्टार्ट हो जाएगा। आप टास्क मैनेजर में जाइएगा और यहाँ पे देख लीजिएगा कि आपका बैकग्राउंड में रन हो रहा है कि नहीं। यानी कि यहाँ पे देखिए पाइथन, पाइथन नाम का एक फाइल रन हो रहा है। अगर ये बैकग्राउंड में रन हो रहा है तो आप इसको क्लोज भी कर देंगे तो भी कोई नहीं फ़र्क पड़ेगा। मैं टर्मिनल को भी डिलीट करके दिखाता हूँ। किल कर दिया टर्मिनल को, साथ में इसको भी बंद कर दिया, फिर भी आपका सॉफ्टवेयर रन होगा। तो अगर ये सोर्स कोड आपको चाहिए तो आ, मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप ब्लॉग में जाके ले सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.